प्रदेश में भगवान शिव के अनेकों मंदिर है जहां भोले नात शिवलिंग रूप में वराजमान है लेकिन मंडी शहर में भगवान शिव का एक ऐसा प्राचीन मंदिर है जहां भोले बाबा साक्षात मूर्ती स्वरूप में कमलासन पर वराजमान है महामरितिंजे नाम से विख्यात इस मंदिर की खास बात ये है कि यहां विराजमान भोले बाबा की मूर्ती दिन भर में पांच बार अपनी मुख मुदराएं बदलती है इस बात का अभास जहां मंदिर आने वाले भगतों ने भी किया तो वहीं मंदिर में बाकाइदा इस बात का लिखित तौर पर दावा भी किया गया है मंदर के पुजारी दीपक शर्मा ने बताया कि सोलवी सदी में निरमेत इस मंदिर में अधिकतर लोगों को प्रहम है कि मंदर के पुजारी हम मुर्ती की मुख मुद्राओं को बदलते हैं अधिकतर लोगों को ब्रहम है कि फिर्श भवान का हम चेंज करते हैं वह सकुछ नहीं होता है तो अदमी का क्या अपने मन के जो उसके भाव है उस पे अधार होता है अधिकतर लोगों का दावा है कि मुख मुद्राओं के परिवर्तन को बहुता है अपने के लिए यहां दिन बर एकाग्रमन्द से बैठकर ध्यान करना पड़ता है बहुत से ऐसे शिव भक्त है जो मूर्ती के बदलते स्वरूपों का अभास कर चुके हैं उन्होंने खुद भी मंदिर की इस मानिता के बारे में सुनने के साथ ही इसे महसूस भी किया है इस मूर्ती का चमतकार यह है कि यहां पर शाक्षात दावा महमरित्म जे विराजमान है और सुना है कि अनुभावी किया है महसूस किया है हमने कि यह मूर्ती दिन में चार-पांच बार अपना जो है सुरूप बदलती है और इसे देखने के लिए एक कागरचित होते बैठना पड़ता है और उसके बाद हर व्यक्ति इस बात को महसूस कर सकता है कि यह मूर्ती जो है अपना दिन में अपना अलग-ल मानता है कि भगवान शिव के महा मृत्यूंजे स्वरूप को अकाल मृत्यू रोगपीडा दुरगटना और व्यादी आदी से नजात दिलाने वाला माना गया है यह अतिहास एक मंदिर पूरी तरहां से प्रशासन के अधीन है और यहां की सारी व्यवस्ताएं प्रशासन द